तो आपको नमस्ते, प्रणाम, मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में एक जगह लगती है, एक थाना है, लोनी थाना, और इसी थाना क्षेत्र में एक मोहल्ला है, टोली मोहल्ला, और इसी मोहल्ले में एक परिवार रहा करता था। परिवार के जो मुखिया थे रईसुद्दीन, पेशे से ये कपड़े के व्यापारी थे। अब ठीक ठाक बिजनेस इनका चला, इस वजह से इन्होंने बढ़िया पैसा कमाया। परिवार में टोटल चार लोग, रईसुद्दीन, फातिमा, अज्जू, इमरान। अब जो रईसुद्दीन थे उनकी पत्नी का नाम था फातिमा, दो बच्चे थे अज्जू और इमरान। अज्जू बड़ा था, उसकी शादी करवाई, जिससे शादी हुई उसका नाम था अफसाना। अब परिवार में टोटल पांच लोग ठीक ठाक तरीके से रहा करते हैं, बढ़िया परिवार था। काम धंधे से ये जुड़े हुए और प्यार करने वाले आदमी, इस वजह से ज़्यादा किसी से कोई मतलब नहीं। कपड़े का व्यापार था तो सबसे अच्छे संबंध भी थे इनके। आसपास के लोगों के बीच इनकी इज्जत थी। इनकी लोग एक तरह से ईमानदारी और इनके काम की मिसालें दिया करते थे। तमाम लोगों से बढ़िया संबंध था, बड़े बड़े पॉलिटिशियन, बड़े बड़े पुलिस वाले। लेकिन इसी दौरान 28 जून साल 2021 की वो तारीख आती है जिस तारीख को ये पूरा घर एक तरह से उजड़ जाता है। 28 जून की सुबह, यानी कायदे से 27 जून की रात को, साल 2021 की बात कर रहा हूँ, अचानक से जो रईसुद्दीन थे उनके घर में गोलियों की तड़तड़ाहट की आवाज़ आती है। एक एक करके टोटल नौ फायर होते हैं। अब शुरुआत में जो आसपास के लोग थे उन्हें लगा कि कोई पटाखा होगा या फिर कोई और बात होगी, लेकिन जो लोग जानकार थे, जिन्होंने गोली वगैरह शादियों में फायर होते देखा या फिर ऐसे भी उन्होंने देखा होगा, यूपी में तो शादियों में गन का फायर होना आम बात है, तो जब उन्होंने देखा और ऐसी आवाज़ सुनी तो उन्हें कुछ डाउट हुआ आसपास के लोगों को कि शायद गोली चल रही है इस घर के अंदर। अब जैसे ही डाउट हुआ, कुछ लोग हिम्मत करके बाहर निकलते हैं। निकलने के बाद जब रईसुद्दीन के घर के अंदर जाते हैं तो अंदर टोटल चार लाशें पड़ी हैं। एक रईसुद्दीन की, एक फातिमा की, एक अज्जू की यानी बड़े वाले बेटे की, और एक इमरान की। पांचवी जो बहू है अफसाना, जो कि उस टाइम प्रेग्नेंट भी थी, अफसाना डरी सहमी से एक कोने में दुबकी पड़ी है। अब सबसे पहले इस परिवार का जो सबसे खास था, एक तरह से खानदान ही कह सकते हैं, अलीमुद्दीन, वो पहुंचता है। पहुंचने के बाद पहले तो चार लाशें देखता है, उसके बाद फिर वहां पे अफसाना को कमरे में दुबका हुआ देखता है। इसी बीच आसपास के और लोग आते हैं, किसी ने पुलिस को इत्तला कर दिया। अब पुलिस को जब इत्तला हुआ कि चार कत्ल हो गए हैं, पुलिस भी भागी भागी पहुंची। पहुंचने के बाद वो भी देखती है कि घर के अंदर चार लाशें हैं, चारों को गोली मारी गई है। एकमात्र जो गवाह है, एकमात्र जो चश्मदीद है, जो जिंदा बची है, वो है अफसाना।
उस टाइम तक जो रईसुद्दीन की बीबी थी फातिमा, उनकी साँसें चल रही थी। आनन फानन में उनको हॉस्पिटल लेके जाया गया, लेकिन डॉक्टर इलाज शुरू करते हैं, बचा नहीं पाते और उन्होंने भी दम तोड़ दिया। अब पुलिस वाले जब ये पूरी चीज़ देखते हैं तो देखने के बाद अब जांच पड़ताल शुरू करते हैं। सबसे पहले जो अलीमुद्दीन था उससे पूछा गया, क्योंकि पुलिस वालों को एक डाउट था कि चार कत्ल हुए, एक जिंदा बच गई, तो पता नहीं उसकी भूमिका क्या है। तो फिर ये हुआ कि जो सबसे पहले पहुंचा था घर के अंदर, जिसने सबसे पहले तमाम चीज़ों को देखा, उससे पूछा जाए। तो चूंकि जो अलीमुद्दीन था वही पहुंचा था, तो फिर उससे पूछा गया। तो अलीमुद्दीन ने बताया कि टोटल चार से पाँच लोग थे, वो घर के अंदर आते हैं, आने के बाद लूटपाट करने की कोशिश करते हैं। कोशिश करने के बाद परिवार के लोगों ने विरोध किया। सबसे पहले अज्जू विरोध करता है, तो जो लुटेरे थे उन्होंने अज्जू को गोली मार दी। उसके बाद जो इमरान था उसने विरोध किया, तो फिर इमरान को भी गोली मार दी। उसके बाद फातिमा भागती हुई आती है, फातिमा को भी गोली मार दी। रईसुद्दीन भी उठते हैं, उनको भी गोली मार दी। यानी जो जो सामने आया उन तमाम लोगों को गोली मार दी। जो अफसाना थी वो चुपचाप छुप जाती है, अपने आप को बचा लेती है। इस वजह से लुटेरे उनको कुछ नहीं बोलते और चले जाते हैं। अब पुलिस वाले जब ये पूरी बात सुनते हैं और जो अलीमुद्दीन था, जो सबसे पड़ोस में था और क्राइम सीन पे जो सबसे पहले पहुंचा था, जब अलीमुद्दीन ने ये पूरी थ्योरी बताई और ये अपने बयान में ये तमाम चीज़ें कही, तो पुलिस वालों को अब अफसाना पे डाउट हो गया कि एक घर है, घर के अंदर चार कत्ल हो जाते हैं, जो बच्चे थे, जो बुजुर्ग थे, उन सबको गोली मारी गई। तो ऐसा क्या हुआ कि जो क्रिमिनल था जिसने हत्या की, जो भी लुटेरे आए थे, अफसाना को एक थप्पड़ तक नहीं मारा और अफसाना के शरीर से कोई गहना भी नहीं गायब है। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि इस कांड में अफसाना का भी हाथ है। अब एक तरफ चार लाशें, एक तरफ उसी पांचवें सदस्य पे जो जिंदा बचा है उस पर शक। तब तक ये खबर जब पूरे शहर में फैली कि एक कपड़ा व्यापारी को दिन दहाड़े इस तरह से रात में गोली मार दिया गया, पूरे परिवार को ख़त्म कर दिया गया, तो परिवार और आसपास के लोगों में भी दहशत का माहौल। तरह तरह के लोग बातें करने लगे, तरह तरह की पुलिस वालों पे उंगलियां उठने लगी कि लुटेरे इतने बेखौफ हैं। राजनीतिक पार्टियां भी इसमें कूद पड़ती हैं और अपने रोटियों को सेकने लगती हैं। पुलिस वालों पे अलग प्रेशर। बहरहाल चूंकि अब अफसाना पे डाउट था, तो फिर पुलिस वालों ने अफसाना को उठा लिया और उठाने के बाद उससे पूछा कि आप वहाँ पे मौजूद थी, क्या हुआ था और कितने लोग आए थे। अब जब अफसाना को बुलाया गया और अफसाना से पूछताछ हुई तो अफसाना ने एक अलग कहानी सुनाई और कहा कि साहब, एक चचेरा भाई लगता है, यानी जो रईसुद्दीन है उनके भाई का एक बेटा है जिसका नाम था अयूब।
सत्ताईस तारीख की सुबह सुबह जो अयूब है हमारे घर पे आता है। अब चूँकि हमारा चचेरा भाई था तो हमने उसका स्वागत किया, उसके बाद उसको खाना पीना खिलाया, वो कहीं और रहता है। अब अयूब आता है, आने के बाद फिर हम लोगों से कहता है कि आज रात यहीं रुकूंगा। हम लोग खुश हो जाते हैं। खुश होने के बाद हमने मटन वगैरह की व्यवस्था की। उसके बाद शाम तक हम लोग हंसी मजाक करते रहे, हंसी ठिठोली हुई, आपस में कुछ बातें हुई, घर परिवार की चीज़ों को शेयर किया गया, कुछ रिश्तेदारों की बातें की गई। उसके बाद रात होती है। रात होने के बाद हम तमाम लोग एक साथ दस्तरखान पे बैठ के खाना खाते हैं। अयूब, रईसुद्दीन, फातिमा, अज्जू, इमरान और अफसाना, टोटल ये पांचों छह लोग एक साथ खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद जब खाना ख़त्म होता है तो फिर अयूब और रईसुद्दीन बाहर घूमने जाते हैं। उसके बाद अयूब जो है रईसुद्दीन से कहता है कि अंकल मुझे आपसे कुछ बात करनी है। अयूब से जब ये बात सुनता है रईसुद्दीन तो कहता है कि क्या बात करनी है। तो फिर अयूब कहता है कि मुझे कुछ बिजनेस शुरू करना है और मैं दिल्ली जाना चाहता हूँ और बिजनेस शुरू करने के लिए मुझे दस लाख रुपए चाहिए और दस लाख रुपए अगर मुझसे मिल गए आपसे तो मेरा काम चल निकलेगा। उसके बाद मैं कुछ दिनों में या फिर कुछ महीने लग जाएंगे, आपको ये पैसे लौटा दूंगा। अब अयूब के मुंह से जब रईसुद्दीन ये बात सुनता है तो सुनने के बाद हैरान हो जाता है, क्योंकि उसे लगा था कि अयूब जो है महज मिलने आया है अपने चाचा से, अपनी चाची से, लेकिन असल मकसद था कि पैसे मांगने थे। रईसुद्दीन कहता है कि देखो मेरे पास पैसे नहीं अभी, मैं कुछ पारिवारिक मुफलिसी से जूझ रहा हूँ और मेरा जो व्यापार है वो भी घाटे में जा रहा, तो मैं तुम्हें कहाँ से पैसे दूँ। अयूब जब ये बात सुनता है तो सुनने के बाद थोड़ा नाराज़ होता है और कहता है कि चाचा आपका इतना बड़ा बिजनेस है, आप कपड़े के इतने बड़े कारोबारी हैं, आपके पास चंद लाख रुपए नहीं है। रईसुद्दीन कहता है कि नहीं बेटा, मेरे पास अभी बिल्कुल पैसे नहीं है। अब अयूब लगातार जिद करता है कि चाचा जान दे दीजिए, रईसुद्दीन मना करता है। बहरहाल जितनी दूर ये लोग सैर सपाटे पे गए थे वो रास्ता ख़त्म होता है, उसके बाद वापस आते हैं। आने के बाद अपने अपने बिस्तर पे सब लोग सो जाते हैं। एक बिस्तर अयूब के लिए भी लगाया गया, सारे लोग सो जाते हैं। उसके बाद रात के लगभग ढाई बजते हैं और ठीक उसी टाइम जो अफसाना है उसकी आंखें खुलती हैं। अफसाना की आंखें खुली, आंखें खुलने के बाद वो देखती है कि जो उसके ससुर हैं रईसुद्दीन वो आश्रम के लिए जा रहे हैं और इसी दौरान जो अयूब है उनको रोकता है और कहता है कि आप मुझे पैसे देंगे या नहीं देंगे। अब इस तरह से रात के ढाई बजे जब अयूब रईसुद्दीन को रोकता है तो रईसुद्दीन भी थोड़ा सा झुंझला जाते हैं और कहते हैं कि कोई तरीका है बात करने का और कोई टाइम होता है पैसे मांगने का कि जब मैं भी उठूंगा तब तुम मांगोगे, रात के ढाई बजे तीन बजे। इसी बात को लेके दोनों के बीच कहा सुनी हो जाती है, कहा सुनी आगे बढ़ती है, दोनों के बीच हाथापाई शुरू होती है। और इसी दौरान अयूब जो था वो शायद पहले से ही तैयारी में था, वो पिस्टल निकालता है और निकालने के बाद रईसुद्दीन के ऊपर फायर झोंक देता है। फायर की आवाज़ फातिमा सुनती है, वो उठती है। अगला फायर उनके ऊपर होता है, इससे पहले कि फातिमा कुछ कहती, कुछ बीच बचाव करती।
अब घरों के अंदर जब गोलियों की तड़तड़ाहट गूंजती है, चारों तरफ उसके फायर के साउंड को गूंजाया जाता है, तो फ़ौरन अज्जू और इमरान भी उठते हैं। अपने वालिद को ऐसे हाल में देखते हैं, फ़ौरन सामने हाथ में हथियार लिए अयूब को देखते हैं। अयूब को मारने के लिए आगे जाते हैं। उसके बाद जो अयूब था, अज्जू और इमरान के ऊपर भी फायर झोंक देता है। अब एक गोली रईसुद्दीन को लगी, उसके बाद फातिमा को लगी, अज्जू को लगी, इमरान को लगी, चारों लोग ढेर हो गए। अब एकमात्र सदस्य जो जिंदा बची वो थी अफसाना, और जो पिस्टल है अब अफसाना की तरफ थी। अयूब अफसाना को देखता है, अफसाना डर जाती है, सहम जाती है, कहती है कि भैया मैं गर्भवती हूँ और मेरे पेट में इस घर का आखिरी वंश है, क्योंकि आपने सबको मार दिया, और अगर मुझे कुछ हो गया तो बच्चा भी मर जाएगा, तो वंश नहीं चलेगा, इसलिए हाथ जोड़ रही हूँ, आप मुझे बख्श दीजिए। अयूब ये बात सुनता है, सुनने के बाद एक मिनट के लिए ठहरता है, लेकिन अचानक से ट्रिगर दबा देता है। ट्रिगर दबाता है, खट्ट से आवाज़ आती है, लेकिन किस्मत सही थी कि उस पिस्टल की सारी गोलियां खत्म हो गई थी। अब अयूब भी समझता है कि सारी गोलियां खत्म हो गई और इस तरह से अफसाना को मारा नहीं जा सकता, तो चुपचाप अफसाना के पास जाता है और जाने के बाद कहता है कि देखो, तुमने कहा और मैंने तुम्हें जीवन दान दिया, लेकिन एक चीज़ याद रखना, अगर इस घटना के बारे में तुमने किसी से कहा कि मैंने ये सब किया है तो फिर तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, मैं मौका देख के आऊँगा और तुम्हें और तुम्हारे बच्चे को मार दूंगा। अफसाना इसके बाद डर जाती है और डरने के बाद चुपचाप एक जगह जाके छुप जाती है। अब ये कहानी अफसाना ने पुलिस को सुनाई, पहली कहानी अलीमुद्दीन ने सुनाई। अब जाहिर सी बात है दोनों में से किसी एक की कहानी गलत थी, क्योंकि अलीमुद्दीन ने कहा था कि घर में चार लोग आए थे और उन्होंने लूटपाट की। इधर अफसाना कह रही है कि जो भतीजा लगता है अयूब, वही आता है और तमाम लोगों को मारता है। तो ये दोनों बातें कैसे सही होंगी? एक ही सही होगी, और जो गलत होगा इसका मतलब वो कुछ जान के छुपा रहा। तो या तो अलीमुद्दीन गलत है या तो अफसाना गलत है। अब पुलिस वाले अजीब कसमों कसमें, अब क्या करें। बहरहाल उन्होंने जांच पड़ताल और गहरी की, उस पूरे क्राइम सीन को और अच्छे से चेक किया, तमाम जगहों की खाक छानी। तो जब उस पूरे घर को एक तरह से तलाशा और एक एक छोटे से छोटे कागज़ के टुकड़े तक पे नज़र डाली, एक कोई किरकिरी तक गिरी थी तो उसको भी बारीकी से चेक किया, तो वहाँ पे एक बटन मिलता है। बटन किसी शर्ट का था और उस बटन के जो धागे थे वो शायद मैरून कलर के थे और उन धागों पे हल्का हल्का खून लगा हुआ था और ना ही वहाँ पे कोई और चीज़ थी, ना ही कोई सबूत था। और जब बाकायदा उन लाशों की शर्टों को चेक किया गया तो कोई ऐसी लाश का ऐसा कोई शर्ट नहीं था जिससे कोई बटन मिसिंग हो। यानी जाहिर सी बात थी ये जो बटन था ये कातिल का ही था। अब पुलिस वाले जांच पड़ताल कर रहे हैं, एक तरफ अफसाना का बयान, एक तरफ अलीमुद्दीन का बयान, दोनों ही अपनी अपनी जगह सही लग रहे थे और जो गलत होगा इसका मतलब वो कुछ जानता है, छुपा रहा है।
तो फिर पुलिस वाले जांच पड़ताल कर रहे हैं, अपने तरीके से तफ्तीश कर रहे हैं। इसी दौरान पुलिस वालों को एक जैकपॉट लगता है। जब तमाम लोगों से पूछताछ कर लिया, तमाम लोगों से पड़ताल कर लिया, तभी देखते हैं कि उसी इलाके में एक कैमरा लगा हुआ है। अब कैमरा यानी कुछ ना कुछ तो कैद हुआ होगा। फ़ौरन उस कैमरे की जब फ़ोटोज़ को चेक किया जाता है तो उस फोटो में एक और चीज़ कैद होती है। दरअसल जिस अयूब का जिक्र हुआ था, वास्तव में उस फोटो में अपनी शर्ट को निकालते हुए दिखाई दे रहा था। थोड़ा सा ब्लर था मामला, लेकिन इतना देखता है कि जो अयूब था अपनी शर्ट के बटन को खोलता है, उसके बाद शर्ट को वहाँ पे एक नाले में फेंकता है, उसके बाद बनियान में सीधा भागता है। अब ये चीज़ जब पुलिस वाले देखते हैं तो जहाँ पे वो शर्ट फेंकी गई थी फिर वहाँ जाते हैं। जाने के बाद उस शर्ट को जब निकालते हैं, निकालने के बाद चेक करते हैं तो वो खून से भीगी हुई एक शर्ट थी और उसके बाईं बाजू का एक बटन मिस था। अब बटन मिस, खून से भीगी हुई शर्ट, उसके बाद उस बटन को जब मैच कराया गया तो क्राइम सीन पे जो बटन मिला था शर्ट का, वो इस शर्ट से मैच कर जाता है। यानी जो फातिमा थी वो सही, अफसाना जो थी वो सही बात बता रही थी। तो अगर अफसाना सही बात बता रही थी तो अलीमुद्दीन झूठ क्यों बोल रहा था? अब ये भी एक सवाल था। अब पुलिस वालों ने अलीमुद्दीन से पड़ताल करनी शुरू की कि इसका मतलब तुम मिले हुए थे। तब अलीमुद्दीन ने एक अलग कहानी बताई। अलीमुद्दीन ने कहा कि मैंने जो कुछ अपने बयान में कहा था वो मैंने यूं ही कह दिया था, क्योंकि मुझे लगा कि ऐसा ऐसा हुआ होगा। एक तरह से कहें तो इल्यूजिनेशन उसे हुआ। क्योंकि जब फातिमा के पास वो गया अलीमुद्दीन, उसके बाद उसने, माफ़ कीजिएगा, अफसाना के पास, उसके बाद उसने अफसाना से पूछा कि भाभी क्या हुआ? अफसाना चुपचाप खामोश बुत बनी बैठी रही। तब उसे लगा कि शायद कुछ लुटेरे आए होंगे, उन्होंने लूटपाट की होगी। कायदे से उसने किसी को नहीं देखा था। अब फाइनली जो अयूब है उसे गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करके तमाम चीज़ें पूछी गई। अब अयूब ने कबूली कि हाँ मैंने ऐसा ऐसा किया। लेकिन अब यहाँ से कहानी शुरू होती है कोर्ट में। पुलिस वालों ने कातिल को पकड़ लिया, ये तो एक पहलू होता है। अब कोर्ट दोषी माने तब तो कोई बात बने। मामला कोर्ट में गया। कोर्ट ने चार्जशीट पढ़ी। अब चार्जशीट में दो चश्मदीद थे, एक अलीमुद्दीन जिसका बयान नोट हो गया था और दूसरा अफसाना जिसने बाद में पूरी थ्योरी बताई। उसके बाद मामले की कार्रवाई शुरू हुई। तो जो कायदे से अयूब का वकील था उसने इस कमज़ोर कड़ी को पकड़ा और कहा कि चूंकि जो तस्मदीद है, मौका वारदात पे जो दो लोग मौजूद थे, एक पहले थी एक बाद में पहुंचा, इन दोनों के बयान में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अलीमुद्दीन कह रहा है कि चार लोग पांच लोग आए थे, उन्होंने लूटपाट की। इधर जो अफसाना है वो कह रही है कि जो अयूब है उसने ही मारा, लेकिन कोई भी ऐसी चीज़ प्रूफ नहीं करती कि जो अफसाना कह रही है वो सच ही है। हो सकता है कि अफसाना ही मिली हुई हो और उसने किसी से ये तमाम क्राइम करवाया हो और अपने उस दोस्त को बचाने के लिए फिर अयूब को फंसा रही है।
अब कोर्ट के सामने जब वकील साहब ने ये पक्ष रख दिया तो पुलिस वाले भी परेशान, अब क्या करें, क्योंकि ये भी बात हो सकती है और कोर्ट तो सबूत मांगती है, चाहे जितना आपको लगे कि वो दोषी है नहीं है। फिर बहस चलती रही, तमाम तरह के पक्ष विपक्ष हुए, तमाम तरह की गवाहियाँ रखी गई। इसी दौरान पुलिस वालों की किस्मत फिर से चमकती है और कायदे से कहा जाए कि गलत को गलत की सज़ा मिलनी थी, लिहाजा एक शख्स अचानक से आता है और उसने पुलिस को कहा कि मैंने जो है <coughs> माफ़ कीजिएगा, जो अयूब है उसे उस रात इसी घर से भागते हुए देखा है। अब जैसे ही ये बयान कोर्ट में हुआ, कोर्ट ने फ़ौरन ये मान लिया कि अयूब जो है वो दोषी है। इसी दौरान जो बटन वाली थ्योरी थी उसको भी पुलिस वालों ने रख दी। तो एक तरफ बटन वाली थ्योरी, एक तरफ फिर अलीमुद्दीन भी अपने बयान से पलटने लगा, दूसरी तरफ अफसाना चश्मदीद थी उसने बताया, और चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर लूटपाट हुई तो ज़्यादा सामान घर से गायब नहीं था। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो कोर्ट थी उसने इस पूरे केस को और इस पूरे crime को रेयरेस्ट ऑफ द रेयर में डाला, क्योंकि 302 बहुत होते हैं, हत्याएं आए दिन होती रहती हैं, लेकिन हर हत्या को rarest of the rare crime में नहीं डाला जा सकता, क्योंकि ऐसा crime जो बहुत कम होता हो, बहुत रेयर हो। तो जब इस केस को रेयरेस्ट ऑफ द रेयर में डाला गया, उसके बाद फास्ट ट्रैक कोर्ट पे इसकी सुनवाई हुई और साल 2021 जून 27 जून को ये पूरी वारदात हुई थी। केस सुलझते सुलझाते जुलाई लग गया था, चार्जशीट कोर्ट में पहुंचना, ये तमाम चीज़ें होते अगस्त सितंबर लग गई। उसके बाद लगभग तीन साढ़े तीन साल इस केस की सुनवाई लोअर कोर्ट में हुई। अलग-अलग तारीखें लगती, अलग-अलग पेशियाँ होती, अलग-अलग तमाम चीज़ें होती, और इन तमाम चीज़ों के होने के बाद, अलग-अलग पेशियों के होने के बाद, तमाम सबूत रखने के बाद, बटन से लेके अलीमुद्दीन के बयान तक, अफसाना की थ्योरी से लेके उस पड़ोसी के ये कहने पे कि मैं खुद देखा ये भाग रहा था, उस cctv कैमरे में जहाँ ये शर्ट निकाल रहा था, वो पिस्टल भी बरामद हुई जिससे कत्ल हुआ, तो पिस्टल और उस गोली का जो कनेक्शन था, उन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए कोर्ट ने फाइनली ये डिसाइड किया। और परसों की बात है, कायदे से 12 तारीख की, तो परसों से थोड़े दिन पहले 12 मार्च साल 2024 को इस केस का फैसला आया और अयूब को मनुस्मृति का एक श्लोक कहते हुए, जो वहाँ के जज साहब थे, मैंने खुद सुना था उनके बयान को, जज साहब ने कहा कि राजा का काम होता है कि सज़ा दे के भी कुछ चीज़ें सुधारी जा सकती हैं, तो चूँकि कोर्ट इस टाइम राजा है और आखिरी फैसला उसी के हाथ में, तो एक श्लोक उन्होंने कुछ पढ़ा था, एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, लिहाजा मैं अयूब को तब तक फांसी पे लटकाने की सज़ा सुनाता हूँ जब तक उसकी आखिरी सांस भी टूट ना जाए, यानी हैंगिंग टिल डेथ। और एक इसी के साथ जो जज साहब थे उन्होंने अपनी कलम तोड़ी और अयूब को सजाए मौत की सज़ा दे दी, क्योंकि उन्होंने कहा कि जो अयूब है उसने चार लोगों का नहीं, चार रिश्तों का कत्ल किया। और किस्मत सही थी कि पिस्टल की गोली ख़त्म हो गई, नहीं तो अफसाना और उसके कोख में पल रहे बच्चे को भी ये मार डालता। तो ऐसे दरिंदे को जीने का कोई अधिकार नहीं और इसे फांसी दे दी जाए।
ये फैसला जब आया तो अफसाना और तमाम लोगों के चेहरे पे खुशी का भाव था और यहीं से शायद जीत हुई इंसाफ की। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी और उम्मीद है कहानी से आपने कुछ सीखा जरूर होगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।